Channel make money with Shubham में आपका स्वागत है गाइस। तो आज बात करने वाले हैं कि morning trade strategy वो कौन सी है, ठीक ना, जिसमें हम लोग निफ्टी में और बैंक निफ्टी में एक अच्छा खासा प्रॉफिट बना सकते हैं गाइस। ठीक, pure price action के बारे में ही बात होगी यहाँ पे जो आज हमने किया है गाइस, है ना। सिंपल सेटअप था, है ना, अब बिग प्रॉफिट हो रहा है गाइस और वो भी डबल हो रहा है। हमने मॉर्निंग में पुट भी लिया था और कॉल भी लिया है गाइस, है ना। तो क्या रीज़न था, चलिए उस पर बात करते हैं गाइस, लॉजिक क्या था मेरे को लेने का। अगर गाइस चैनल पे नए तो सबसे पहले क्या कर दीजिए, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा गाइस, और साइड में नोटिफिकेशन बेल होगा उसे प्रेस जरूर कीजिएगा गाइस। तो यहाँ आपको पहले ही बता देते हैं कि टारगेट अचीव हो गया है। Metro brand, go fashion, data pattern, KPI global, है ना। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपका स्विंग ट्रेडिंग में दिया हुआ है गाइस। ठीक, अब चलते हैं चार्ट पर गाइस कि मैंने किस सेटअप से लिया है। और गाइस मैंने आपको रेड गन ट्रैवल में दिया था, उसमें देखिए आपको बोला था कि देखिए जब ये रिटेस्ट कर रहा है ना, ये हमारा क्या है, रेजिस्टेंस, इसे ब्रेक करने के बाद सपोर्ट बना और रिटेस्ट करने के बाद, है ना, इस कैंडल के ऊपर जैसे ही हाई हाई जाएगा, है ना, तो हम लोग क्या करेंगे, एंट्री लेंगे गाइज, एंट्री लेंगे, यहाँ पे एसएल डालेंगे। और आज देखिए गाइज कहाँ पे ट्रेड कर रहा है, है ना। तो इसमें रीज़न क्या था, तो रीज़न यही था गाइस कि इसने रिटेस्ट करना था। उसके बाद हम अब हमने एसएल को क्या कर लिया, हमने एसएल को गाइस यहाँ पे लगा लिया गाइस, ठीक ना, क्योंकि हम लोग को प्रॉफिट बुकिंग चाहिए गाइस, है ना। और एसएल बुकिंग हम लोग एसएल यहाँ पे लगा लिए हैं गाइस, है ना। जैसे जैसे ऊपर जाएगा उस वजह से कैंडल को हम लोग एसएल ट्रेल करते जाएंगे, जिसे बोलते हैं ट्रेलिंग एसएल गाइस। अब चलते हैं चार्ट पर गाइस। चार्ट पर जाने से गाइस एक चीज़ और है कि अपोलो माइक्रो सिस्टम में, है ना, डेली टाइम फ्रेम में आप देख सकते हैं एक सेटअप बन रहा है, है ना, एक अच्छा खासा मूव दिया pure price action से, है ना। उसके बाद लोअर लो, है ना, और हायर लो बन रहा है गाइस, है ना, जिसे बोलते हैं बुल फ्लैग पैटर्न बोलते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ गाइस। तो देखिए गाइस हम लोग आ गए हैं बुल फ्लैग पैटर्न में, देखिए, है ना, ये हो गया हमारा बियर ऊपर से नीचे हायर हाई, ठीक ना गाइस, वह लोअर हाई बनता है, यहाँ हायर हाई बनता है गाइस, फिर नीचे आता है, फिर जो नीचे से ऊपर जाता है वो नीचे में ही आता है, है ना, लोअर लो, उसके बाद हायर लो गाइस, फिर उसका दिए ब्रेक करता है तो हम लोग यहाँ पे एंट्री लेते हैं और टारगेट हमारा जो ये होता है वो उतना ही ये होता है गाइस। सेम चीज़ गाइस यही हो रहा है कि देखिए इसने, है ना, pure price action दिया, है ना, उसके बाद higher low, lower low, higher low, lower low guys, है ना। जब जिसे जिस दिन इसे ब्रेक करेगा हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, एंट्री लेंगे और जितना इतना है गाइस उतना का हमारा क्या होगा, टारगेट होगा गाइस, और एसएल हम लोग यहाँ पे रखेंगे गाइस। ठीक, अब चलते हैं गाइस चार्ट पर। तो गाइस हम लोग आ गए हैं चार्ट पर। पहले हम लोग आपको बता देते हैं कि निफ्टी के ये पंद्रह मिनट का चार्ट है गाइस। ठीक, आपको क्या करना है, सबसे पहले जो पंद्रह मिनट का कैंडल बनेगा, है ना, फिफ्टीन मिनट का जो कैंडल बनेगा गाइस, उसे आप मार्क कर लीजिए, है ना। अगर इसके ऊपर जाता है तो तुरंत एंट्री लेना है गाइस, इसके नीचे जाता है तो तुरंत एंट्री लेना है। फिफ्टीन मिनट कैंडल आपको पता होगा स्ट्रैटेजी, उसके बारे में हमने सेम ही किया है ना, प्लस कि हमारा यहाँ पे देखा कि पीबोट लगाया तो हमें रजिस्टेंस मिल रहा था, ठीक। हमें तो ये कंफर्म हो गया कि अब इसके ऊपर जाने का चांस कम है, क्योंकि ये पिछला दिन क्या कर रहा था, पूरा दिन क्या कर रहा था, कंसोलिडेट कर रहा था, है ना। अगर मूव करना होता तो ये मूव करता गाइस, है ना, तो नहीं किया। एक कंफर्मेशन, और दूसरा कंफर्मेशन क्या हुआ गाइस कि जैसे इसने ब्रेक किया, हमने यहाँ पे क्या मारा, एंट्री, एसएल हमारा ये रहा गाइस, ठीक। उसका हमारा फर्स्ट टारगेट ये पीबोट, सेकंड टारगेट ये गाइस, है ना। फिर उसके बाद हमने जैसे एंट्री लिया ना तो हमने पाँच मिनट के चार्ट पर आ गया गाइस। एंट्री मारेंगे पंद्रह मिनट के चार्ट पर और फिर पाँच मिनट के चार्ट पर आ जाएंगे गाइस। तो गाइस फिर हम लोग आ जाएंगे पाँच मिनट के चार्ट में। तो तीन कैंडल मिल के पंद्रह मिनट बनाती है, है ना। उसको ब्रेक किया, पिछला दिन कंसोलिडेट कर रहा था, हमने एंट्री लिया, ये हमारा एसएल pure price action से आया फर्स्ट सेकंड पे गाइस। यहाँ पे हमने क्या किया, फिफ्टी परसेंट बुकिंग कर लिया, ठीक। फिर उसके बाद हम भी जब हम लोग जानते हैं एक गाइस और एक बात और आपको बता दूं कि ये first red candle, second red candle, ये थर्ड रेड कैंडल, तीन रेड कैंडल बने, है ना। तो जो चौथा कैंडल बनेगा वो ग्रीन बनता है गाइस, ठीक। और उसके बाद अगर थर्ड ग्रीन कैंडल बनता है तो जो चौथा कैंडल बनेगा, फोर्थ कैंडल, वो बनेगा आपको रेड कैंडल। ये हल्का कंफर्म मान लीजिएगा गाइस, ठीक। उसके बाद सेम गाइस फिर हमने यहाँ पे क्या किया, यहाँ पर फिफ्टी परसेंट बुकिंग करने के बाद, है ना, फिर यहाँ पे क्या हुआ कि देखा कि मैं क्योंकि ग्रीन बनना था, बना, मैंने वेट किया, ठीक। उसके बाद यहाँ पे गाइस पुल बैक देखा, है ना, यहाँ से सेलर डोमिनेट कर रहे हैं, हमने फिर यहाँ पे क्या किया, एंट्री लिया, ठीक ना गाइस। यहाँ हमने अट्ठारह टू हंड्रेड में पुट में एंट्री लिया गाइस, और इधर का भी चल रहा था गाइस, है ना। फिर यहाँ पे ये और ये अचीव हो गया गाइस, है ना। फिर हमने देखा कि नहीं आज मार्केट डाउन ही जाने वाला है, हमने फिर क्या किया कि फिर प्राइस एक्शन बना गाइस, है ना। प्राइस एक्शन देख सकते हैं ना, प्राइस एक्शन फिर बना, फिर यहाँ पे डोमिनेट किया, है ना। फिर हमने कितना का एट्टीन थाउजेंड वन फिफ्टी का पुट खरीदा गाइस, है ना। फिर उसके बाद यहाँ पे हमने क्या किया, क्योंकि ये एस थ्री लास्ट सपोर्ट है guys, S three last support होता है, और हमने बस जैसे ही यहाँ पे आया हमने सब का हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट बुक कर लिया गाइस, ठीक। उसके बाद सेम चीज़ बैंक निफ्टी में उसी टाइम फ्रेम में आपको बताता हूँ गाइस कि क्या हो रहा था गाइस। तो देख सकते हैं बैंक निफ्टी के चार्ट में, है ना। तो ये मॉर्निंग में इसमें भी क्या था कि देखिए हमने कल ही, है ना, कल सैटरडे संडे को हमने क्या कर लिया था, ये पहचान गया था, ठीक ना, कि ये यहाँ से एक ट्रायंगल जा रही है जो कि एक रेजिस्टेंस का काम करे। इसने ब्रेकआउट दिया, बाकी वो ब्रेकआउट क्या हो गया, फेल हो गया गाइस, है ना। फिर इसके रेंज में आ गया, ये सपोर्ट का काम कर रहा है, तो मुझे ये पता चल गया था गाइस। तो आज मेरा क्या था, आज मेरा ये था कि अगर ये अब क्या करने वाला है, बस हम लोग जानते हैं कि यह यहाँ से ब्रेकआउट करेगा, है ना, रिटेस्ट करेगा तो एक अच्छा सा हमें प्रॉफिट मिल सकता है, ये टारगेट था। यहाँ से ब्रेकआउट करेगा, रिटेस्ट करेगा, तब हमें दे सकता है। तो इसमें हमने बाई की अपॉर्चुनिटी अपनाई थी, सेल दोनों का था गाइस, ठीक ना। उसके बाद इसमें क्या हुआ गाइस कि यहाँ पे एक सपोर्ट बनाया, ठीक, आप देख सकते हैं कि इसने यहाँ कल के जो क्लोजिंग है, है ना, क्लोजिंग पे ही इसने सपोर्ट बनाया, है ना, और सपोर्ट बनाने के बाद ये बार बार इसे ब्रेक नहीं कर रहा था। तो हमने 18,700 का, मैंने थोड़ा सा दूर उस टाइम लिया था, ठीक ना, 18,700 का हमने 125 रुपया में लिया था गाइस कॉल। आप देख सकते हैं, आप चार्ट पे जाइएगा आपको मिल जाएगा, है ना। 125 रुपया में ख़रीदा था गाइस, है ना, 1000 क्वांटिटी लिया था, 1,25,000 समथिंग कुछ लगा था गाइस, है ना। और हमने एसएल यहाँ पे डाला था गाइस, है ना, तो हमने 125 पे लिया था और हमने एसएल 85 का लगाया था गाइस, 85 रुपीज़ का, ठीक, हमने होल्ड किया। तो आप देख सकते हैं गाइस कि अभी तक कितना अच्छा हमें प्रॉफिट दे रहा है, है ना। इसमें एक चीज़ और आपको बताता हूँ, जो फर्स्ट टारगेट था गाइस हमारा ये 15 मिनट का हाई का टारगेट था, ठीक। सेकंड उसके बाद हमारा ये गया, है ना, फर्स्ट रेजिस्टेंस, जो पीबोट का फर्स्ट रेजिस्टेंस था। और यहाँ पे देख सकते हैं कि ये सपोर्ट साफा ले रहा है पीबोट पे, है ना गाइस। कल का पीबोट पे इसने साफा सपोर्ट लिया और आज पे भी ये साफा सपोर्ट लिया। तो यहाँ से हम लोग कंफर्मेशन मिल गया कि भैया इसके नीचे अब जाने वाला नहीं आप, क्योंकि बैंकिंग में भी देख रहा था कि एच डी एफ सी, है ना, और एक्सिस बैंक तो आज गजब ही तूफान मचाए हुए है, है ना। तो ये हमारे दिमाग में था गाइस, मैं चार्ट देख रहा था। उसके बाद देखिए गाइस कि आज ये कहाँ तक चल गया है ना, रेजिस्टेंस 3, है ना। तो यहाँ हम लोग जानते हैं कि जिस उसमें देखे थे कि सपोर्ट 3, है ना, तो इससे नीचे वो नहीं जाने वाला था। सेम चीज़ यहाँ पे मैंने ही अप्लाई किया, जैसे ही यहाँ पे गया गाइस हमने 100% प्रॉफिट बुकिंग कर लिया। आप विश्वास नहीं कीजिएगा, है ना, हमने 2 लाख से ऊपर का प्रॉफिट किया निफ्टी में। टोटल अभी तक गाइस 3 लाख से ऊपर का प्रॉफिट कर लिया सिर्फ वन डे में, एक दिन में गाइस, सिंपल सा स्ट्रैटेजी लगाकर गाइस, है ना। अब इसी में देखिए, देखिए बैंक निफ्टी मूव कर रहा है, हमने निफ्टी में भी क्या किया था, कॉल खरीदा है गाइस, वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो गाइस हमने निफ्टी में कॉल कैसे लिया, क्योंकि सबसे पहले देखिए बैंक निफ्टी क्या है, हमें बाइंग का एकदम साफा सिग्नल दे रहा था। एक चीज़ था, अगर बैंक में बैंक निफ्टी में है कि देखिए कौन है, एच डी एफ सी है।
बैंक, ठीक ना। उसके बाद है ICICI bank, Axis bank, Mahind Kotak Mahindra bank, है ना। ये सब क्या बैंक है कि ये सब सर निफ्टी को अच्छा खासा वेटेज देती है। क्या देती है? वेटेज देती है, मूव करने में वेटेज देती है। अगर बैंक गिरेगा तो निफ्टी भी गिरेगा, बैंक ऊपर जाएगा तो निफ्टी भी ऊपर जाता है गाइस। तो हमने यही स्ट्रेटजी यहाँ पे लगाया। जब हमने पंद्रह मिनट में ये कैंडल देखा, हमने देखिए हमने यहाँ पे भी देखा, यहाँ पे भी देखा, है ना। तो मेरा सबसे फेवरेट कैंडल यही है गाइस, है ना। हमने ये कैंडल पे देखा, बस हमने क्या किया, एंट्री लिया पीबोट को देखकर, ठीक ना। हमने इस पीबोट पे एंट्री लिया क्योंकि देखिए यहाँ साफा सपोर्ट बन रहा है पंद्रह मिनट के कैंडल में गाइस, है ना। आप देख सकते हैं कि साफा सपोर्ट बन रहा है यहाँ पर, है ना। सपोर्ट बन रहा था, हमने एंट्री लिया, एसएल हमारा यहाँ पे रखा गाइस, क्योंकि हमें प्रॉफिट भी हो रहा था तो हम थोड़ा सा रिस्क ले सकते हैं। हमने फर्स्ट टारगेट इस पीबोट का रखा, ठीक। फिर जब देखा कि इसे भी सपोर्ट ले रहा है, बैंक निफ्टी क्या जा रहा है, धीरे धीरे ऊपर जा रहा है गाइस, है ना। जब धीरे धीरे ऊपर जा रहा है तो हमने और यहाँ पे क्वांटिटी ऐड कर लिया। तो हमने भी इसमें क्या कर लिया guys, thousand quantity total add करके इसे बना लिया गाइस, ठीक। तो यहाँ पे कैसे कर सकते हैं, तो यहाँ पे भी थाउजेंड क्वांटिटी नहीं है ना, दस लॉट लिया था बारह सौ का इसमें भी। तो यहाँ पे देख सकते हैं गाइस कि हमने फिर कहाँ पे हमने फर्स्ट इसका यहाँ रजिस्टेंस था, है ना, तो इसमें है गाइस। तो अभी हमने यहाँ पे क्या कर दिया है कि फिफ्टी परसेंट का प्रॉफिट बुकिंग कर लिया है गाइस, है ना, क्योंकि हमें वहाँ पे क्या बैंक निफ्टी में दिख रहा था कि वो आर थ्री पे ले रहा है, है ना, वहाँ से रिटेस्ट करेगा तो ये भी नीचे आएगा गाइस। तो हमने फिफ्टी परसेंट का प्रॉफिट बुक कर लिया और हमारा एसएल ये पीबोट है गाइस, है ना। अब हमारा टारगेट क्या है कि इसे ब्रेक करे, क्योंकि कल ये फिफ्टी पॉइंट ऊपर था, तो आज भी अभी डे बचा हुआ है गाइस, है ना। लाइव देख सकते हैं ग्यारह बज के बत्तीस मिनट पे हो रहा है अभी टाइम है गाइस, है ना। तो हमारा टारगेट एक यह बच रहा है और एक ये बच रहा है गाइस, तो वेट करते हैं। तो समझे सिंपल स्ट्रैटेजी क्या था, पंद्रह मिनट के कैंडल को हाई लो मारिए, जहां ब्रेक करेगा वहां एंट्री मारेंगे और उसके बाद उसके ऊपर का एसएल रखेंगे, अपना रिस्क रिवॉर्ड देखकर गाइस, रिस्क रिवॉर्ड देखकर उसके बाद वन रेशियो टू का प्रॉफिट होगा, फिफ्टी परसेंट वहाँ पे क्या करेंगे, बुक करेंगे। फिर वन रेशियो थ्री का प्रॉफिट होगा, वहाँ पे सेवेंटी फाइव परसेंट बुक करेंगे और उसके बाद फिर और ऐड करना होगा तो ऐड करके फिर लॉन्ग जा सकते हैं गाइस। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हमारा वीडियो को आप सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा इस चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।